इंदौर में रामनवमी पर बड़ा हादसा, मंदिर में बावड़ी की छत धसी, चार लोगों की अब तक मौत, रेस्क्यू जारी। नमस्कार, मैं भारती कपासिया, स्वागत है आप सभी का N27 news में। बता दें, मध्य प्रदेश के इंदौर में रामनवमी पर बड़ा हादसा हो गया। यह एक मंदिर में कुएं पर बनी छत धंस गई। इसके चलते करीब 20 से 25 लोग बावड़ी में गिर गए। कलेक्टर ने चार लोगों की मौत की पुष्टि कर दी। वहीं अभी तक 19 लोगों को रेस्क्यू किया जा चुका है, जबकि बाकी को बचाने के लिए रेस्क्यू अभियान जारी है। ये हादसा स्नेह नगर के पास पटेल नगर में हुआ। यहाँ बेलेश्वर महादेव झूलेलाल मंदिर में कुएं पर बनी छत धंस गई। इसके चलते इस पर मौजूद लोग कुएं में गिर गए। मंदिर में रामनवमी पर हवन चल रहा था। एमपी के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है। जो लोग फंसे हैं उन्हें निकालने का प्रयास जारी है। बाहर निकाले गए लोगों को अस्पताल में इलाज के लिए भेजा जा चुका है। उन्होंने कहा वे स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं। दरअसल बताया जा रहा है कि रामनवमी पर मंदिर में हवन हो रहा था। इसमें शामिल होने के लिए बड़ी संख्या में लोग पहुंचे थे। आपको बता दें कि लोग पूजा अर्चना और आरती कर रहे थे। मंदिर में एक बावड़ी थी, इस पर 10 साल पहले छत डाली गई थी। तो पूजा के दौरान 20-25 लोग बावड़ी की छत पर खड़े थे, तभी छत धंस गई। बता दें, छत धंसने से करीब 20-25 लोग इसमें जा गिरे। यह बावड़ी 50 फीट गहरी बताई जा रही है। जिला प्रशासन मौके पर पहुंचकर रेस्क्यू में जुट गए हैं। हालांकि कुएं में पानी है, इसके चलते रेस्क्यू अभियान में दिक्कत हो रही है। मंदिर के आसपास लोगों को जाने से मना कर दिया गया है। फिलहाल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने बेलेश्वर महादेव मंदिर में हुई घटना पर संज्ञान लिया है। शिवराज सिंह ने इंदौर कलेक्टर और कमिश्नर को फोन कर रेस्क्यू अभियान तेज करने का निर्देश दिया है। सीएम दफ्तर लगातार इंदौर जिला प्रशासन के संपर्क में है। इंदौर सांसद शंकर लालवानी ने बताया कि संख्या के बारे में बताना मुश्किल है। सात लोगों को निकाल लिया गया है। हमारी प्राथमिकता कुएं में गिरे लोगों को जल्द से जल्द बाहर निकालने की है। वहीं रेस्क्यू टीम, पुलिस और स्थानीय लोग लोगों को बाहर निकालने में जुटे हैं। जिन लोगों को बाहर निकाला गया है उन्हें अस्पताल में भेजा गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि रस्सियां डालकर लोगों को निकाला जा रहा है। रेस्क्यू टीम के लोग कुएं में उतरकर लोगों को निकालने का प्रयास कर रहे हैं। पूरा जिला प्रशासन वहां पहुंच गया है। इस हादसे पर गृह मंत्री अमित शाह ने दुख जाहिर किया है। वे लिखते हैं कि मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ हादसा अत्यंत दुखद है। शोकाकुल परिवारों के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं। स्थानीय प्रशासन बचाव कार्य में लगा हुआ है। एनडीआरएफ भी शीघ्र ही घटनास्थल पर पहुंच रही है।
ईश्वर से घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करता हूं। प्रहलाद सिंह पटेल ने कहा कि इंदौर के बेलेश्वर महादेव झूलेलाल मंदिर में हवन के दौरान अनेक लोगों के बावड़ी में गिर जाने की जानकारी प्राप्त हुई है। शासन प्रशासन द्वारा राहत एवं बचाव कार्य जारी है। मैं प्रभु से सभी के सकुशल होने की प्रार्थना करता हूं। अभी के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए N27news।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।